हिमाचल परदेश जी के सीरीज के लेक्चर नमबर फाइब के बारे में आज डिसकस करेंगे इस बीडियो लेक्चर में हिमाचल के इंपोर्टेंट टॉपिक प्रमुक जरने और गरम पानी के चश्मों के बारे में डिसकस किया जाएगा इस बीडियो लेक्चर में टॉप 40 प्लस MCQs को डिसकस किया जाएगा जो कि हिमाचल परदेश के वाटर फॉल्स और होट वाटर स्प्रिंग के बारे में हमें जानकारी प्रवाइड करेगा ये बीडियो लेक्चर आपके अगामी जितने भी गर्मेंट एक्जाम है उनके लिए इंपोर्टेंट है जैसे कि एलाइट सर्विसिस, एच्चे सर्विसिस, पतवारी, पुलिस और अन्य एक्जाम चलिए शुरू करते हैं, वेरी इंपोर्टेंट एंड इंटरस्टिंग बीडियो लेक्चर फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास अधिक्तम जो गर्म पानी के स्तरोथ हैं वो हिमाचल प्रदेश के किस घाटी पे स्तित है तो अधिक्तम गर्म पानी के स्तरोथ मिलेंगे सतलुच पे भी और ब्यास पे भी इसका करेक्ट अंसर हैगा बोथ A एंड बी, C इसता करेक्ट अंसर next question है which types of water springs are observed in हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश में किस तरह के गर्म पानी के स्तरोथ देखे जा सकते हैं A option, ordinary water spring, B option, mineral water springs, C option, thermal water springs, D option, all of these हिमाचल प्रदेश में साधारन भी मिलेंगे, mineral भी मिलेंगे और thermal भी, it means correct answer is D option third question है आपके पास which type of water springs has high temperature water इन में से जो अलग-लग प्रकार के गर्म पानी के स्तरोथ हैं, किसका अधिक्तम तापमान होता है पानी का A option, ordinary water spring, B option, mineral water springs, C option, thermal water springs, D option, all of these तो इन अलग-अलग कर्म पानी के स्तरोथों में अधिक्तम तापमान जो है वो thermal water spring का पाया जाता है C is the correct answer next question है which hot water spring of हिमाचल has higher temperature among all हिमाचल प्रदेश के नीचे दियेगे किस गर्म पानी के स्तरोथ का अधिक्तम तापमान है सभी में A option, तत्ता पानी, B option, मनी करण, C option, खीर गंगा, D option, बसिस्ट तो हिपाचल प्रदेश में अधिक्तम तापमान जो है वो मनी करण hot water spring में पाया जाता है B is the correct answer Next question है, मनी करण hot water spring is located in which district of हिमाचल प्रदेश मनी करण गर्म पानी का स्तरोथ हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पाया जाता है A option कुलू, B option शिमला, C option मंडी, D option किन और तो मनी करण जो मिलेगा आपको बू मिलेगा कुलू में A is the correct answer Next question है आपके पास मनी करण hot water spring is located on the bank of which river of H.P मनी करण गर्म पानी का स्तरोथ हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे पे स्तित है A option सतलुच, B option ब्यास, C option पार्वती, D option पबर तो मनी करण गर्म पानी का स्तरोथ मिलेगा पार्वती नदी के किनारे C is the correct answer Next question है High temperature of मनी करण hot water spring is due to the presence of what जो मनी करण गर्म पानी का स्तरोथ है वहाँ पानी का अधिक्तम तापमान होनी के बजा क्या है A option sulfur, B option iron, C option radioactivity, D option none of this तो यहाँ पे जो गर्म पानी है उसकी बजा है radioactive substance यानी radioactivity की बजा से C is the correct answer Next question है Which of the following hot water spring of HP is associated with Lord Shiva इन में से कौन सा हिमाचल प्रदेश का गरम पानी का स्तरोथ भगवान शिप के साथ जुड़ा हुआ है A option khीर गंगा, B option कसोल, C option तत्ता पानी, D option money करण तो गरम पानी का स्तरोथ जो भगवान शिप के साथ connected है वो है money करण D is the correct answer Next question है कीर गंगा, hot water spring is located in which valley of हिमाचल प्रदेश कीर गंगा, गरम पानी का स्तरोथ हिमाचल प्रदेश की किस घाटी पे पाया जाता है A option बल बैली, B option ब्यास बैली, C option पार्वती बैली, D option सतलुच बैली तो खीर गंगा मिलेगा आपको पार्वती बैली पे, C is the correct answer Next question है आपके पास कीर गंगा, hot water spring is located in which district of हिमाचल प्रदेश खीर गंगा करम पानी का स्तरोथ हिमाचल प्रदेश के किस घिले में स्तीत है A option मंडी, B option कुलू, C option शिमला, D option किनौर तो खीर गंगा मिलेगा आपको कुलू जिला में B is the correct answer Next question है आपके पास Which hot water spring of हिमाचल प्रदेश is famous as penance place of Lord Kartike Who was the son of Lord Shiva इन में से कौन सा हिमाचल प्रदेश का गरम पानी का स्तरोथ famous है जहां पे भगवान शिप के पुत्र, भगवान कार्ति के जी ने तपस्या की थी हजारों सालनों तक A option खीर गंगा, B option मनी करण, C option तत्ता पानी, D option कसूल तो इसका correct answer है खीर गंगा, A is the correct answer Next question है आपके पास, तत्ता पानी hot water spring of हिमाचल is located on which right bank of which river तत्ता पानी, गरम पानी का चश्मा जो हिमाचल प्रदेश में हैं, वो किस नदी के दाइने किनारे पे स्तित है A option ब्यास रिवर, B option सतलुज रिवर, C option रावी रिवर, D option चिनाव रिवर, तो तत्ता पानी मिलेगा आपको सतलुज नदी के दाइने किनारे पे B is the correct answer Next question है, तत्ता पानी hot water spring is located in which district of हिमाचल प्रदेश तत्ता पानी गरम पानी का स्त्रोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्तित है A option कुलू, B option शिमला, C option किनाव, D option मंडी Correct answer है, मंडी, ये मंडी के करसोग में मिलेगा आपको Next question है आपके पास, तत्ता पानी hot water spring has high temperature water due to the presence of what तत्ता पानी गरम स्त्रोत पे जो पानी का अधिक्तम तापमान है, वो किसकी presence की बज़ा से है A option sulfur, B option iron, C option radio activity, D option none of these तत्ता पानी में अधिक तापमान होनी की बज़ा है, sulfur, A is the correct answer Next question है, तत्ता पानी place is also famous for what तत्ता पानी जो जगा है, वो किस और चीज के लिए भी परसीद है A option attractive paintings, B option attractive bellies, C option attractive costumes, D option none of these तो तत्ता पानी की नामक स्थान जो है, वो अकर्षित costumes पहनावे के लिए भी परसीद है लोगों के अकर्षित पहनावे के लिए, C is the correct answer Next question है, At present, some part of तत्ता पानी hot water spring has submerged in which project बरतमान समय में तत्ता पानी गर्म पानी के स्तरोत का कुछ हिस्सा जो है इन में से किस project के अंतरगत डूब गया है A option, Pandoor Dam, B option, Cold Dam, C option, Pong Dam, D option none of these Cold Dam की पुड़क्ट, जो construction के कारण, जो है तत्ता पानी, गर्म पानी के स्तरोत का कुछ हिस्सा उसमें सब मर्ज हो गया है तो B is the correct answer Next question है, Kasool hot water spring is located on the bank of which river of HP Kasool गर्म पानी का चश्मा हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे पे स्तित है A option पबर, B option पार्वती, C option ब्यास, D option सतलूज Correct answer is, पार्वती नदी के किनारे स्तित है, कसूल गर्म पानी का चश्मा B is the correct answer Next question है, Vasist hot water spring is located on the left bank of which river of HP Vasist गर्म पानी का स्तरोत हिमाचल प्रदेश की किस नदी के बाईने किनारे पे स्तित है A option पबर, B option पार्वती, C option ब्यास, D option सतलूज तो Vasist गर्म पानी का चश्माज मिलेगा ब्यास नदी के बाईने किनारे पे C is the correct answer Next question है आपके पास, Vasist hot water spring is located in which district of HP Vasist गर्म पानी का स्तरोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले पे स्तित है A option मंडी, B option कुलू, C option शिमला, D option किनार तो Vasist गर्म पानी का स्तरोत मिलेगा आपको कुलू जिला के मनाली के पास B is the correct answer Next question है हिमाचल प्रदेश टूरिजम डबलप्मेंट कॉर्परेशन विल्ट, Turkish type watts at beach hot water spring of हिमाचल हिमाचल प्रदेश टूरिजम डबलप्मेंट कॉर्परेशन ने इन में से किस गर्म पानी के स्तरोत के पास जो नहाने के लिए बनाए हैं वो Turkish type watts है सनान घर जो हैं वो तरकी की जो टेकनोलजी है उसके अकॉर्डिंग बनाएगे A option वसिस्ट, B option तत्ता पानी, C option मनी करन, D option कसूल तो Turkish type watts मिलेंगे आपको वसिस्ट hot water spring है A is the correct answer Next question है जियोरी hot water spring is located in which district of Himachalpadesh जियोरी गर्म पानी का स्तरोत Himachalpadesh के किस जिले में स्तित है A option शिमला, B option किनौर, C option कुलू, B option मन्डी तो जियोरी hot water spring मिलेगा आपको रामपूर बुशहर के पास और ये लाई करता है आपके शिमला डिस्टिक में A is the correct answer Next question है तापरी hot water spring मिलेगा आपको किनौर डिस्टिक में B is the correct answer Next question है आपके पास Which source is the highest percentage of water sources present in Himachalpadesh इन में से कौन सा स्त्रोथ है जो अधिक्तम प्रतिशत मातरा में Himachalpadesh में पानी की supply करता है या पानी के स्त्रोथ के रूप में उपस्तित है A option rivers B option glaciers C option lakes D option waterfalls तो Himachalpadesh में अधिक्तम जो पानी का स्त्रोथ की बज़ा है वो है waterfalls D is the correct answer Next question है ब्यासकुंड is located on which path of Himachal जो ब्यासकुंड है वो Himachalpadesh के किस तर्रे पे स्तित है A option साच पास B option रोतांग पास C option बारालाचा पास D option शिपकिला पास तो ब्यासकुंड मिलेगा आपको रोतांग पास के उपर B is the correct answer Next question है आपके पास Which river of Himachal originates from the ब्यासकुंड Himachalpadesh की कौन सी नदी ब्यासकुंड से निकलती है या उसका उद्गम स्तल ब्यासकुंड है A option सतलुच B option ब्यास C option चिनाब D option राबी तो इसका अंसर question में ही मिल जाएगा ब्यासकुंड से ब्यास नदी निकलती है B is the correct answer Next question है Which of the following is not the hot water spring of Himachalpadesh इन में से कौन सा Himachalpadesh का गरम पाने का चश्मा नहीं है A option तत्ता पानी B option लाल पानी C option कसोल D option बसिस्ट तो इसका correct answer आएगा लाल पानी जो कि Himachalpadesh का गरम पाने का स्तुरोथ नहीं है हलांकि ये place मिलेगा आपको कहाँ पे शिमला में Next question है आपके पास रहला waterfall is located in which district of Himachalpadesh Himachalpadesh का सबसे उंचा waterfall जो है उसका नाम है रहला वो किस जिले में पाया जाता है A option कुलू B option मंडी C option चंबा D option कांगडा तो रहला waterfall मिलेगा आपको मनाली में और मनाली आता है आपका district कुलू में A इसता correct answer Next question है कलत होट वोटर स्प्रिंग is located in which district of Himachalpadesh कलत गरम पानी का स्तुरोथ Himachalpadesh के किस जिले में स्थित है A option कुलू B option मंडी C option चंबा D option कांगडा तो कलत जो होट वोटर स्प्रिंग है वो मिलेगा आपको मनाली में और ये पढ़ता है आपका district कुलू में A इसता correct answer Next question है बहना होट वोटर स्प्रिंग is located in which district of Himachalpadesh बहना गरम पानी का स्तुरोथ इमाचल प्रदेश के किस चिले में स्थित है A option कुलू B option मंडी C option चंबा D option कांगडा तो बहना होट वोटर स्प्रिंग में लेगा आपको बहरी सिराज यानि external सिराज में और ये आता है आपके district कुलू में A इसता correct answer Next question है बहना होट वाटर स्प्रिंग इस लुकेटर ओन दा बैंक ओफ विच रिवर ओफ एच पी बहना जो गरम पानी का स्तुरोथ है वो हिमाचल प्रदेश की किस नदी के किनारे स्थित है A option ब्यास B option पारवती C option सतलुच D option राभी तो बहना होट वाटर स्प्रिंग मिलेगा आपको सतलुच नदी के किनारे C इसता correct answer Next question है कलिका कुंड is located in which district of HP कलिका कुंड हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है A option कुलू B option चमबा C option शिमला B option कांगड तो कलिका कुंड मिलेगा आपको चमबा district में B इसता correct answer Next question है धान्चो Water source is located in which district of HP धान्चो जो पानी का स्थित है इमाचल में वो किस जिले में पाया जाता है A option कुलू B option चमबा C option शिमला D option कांगडा तो दान्चो जो पानी का स्थित है वो आपको मिलेगा चमबा जिला में B इसता correct answer Next question है आपके पास सतधारा Waterfall is located at which place of HP सतधारा जो जरना है वो हिमाचल प्रदेश के किस जगा पे स्थित है A option चमबा टाउन B option जौला मुखी C option पंजपुला D option मनाली तो सतधारा जरना मिलेगा आपको पंजपुला में पंजपुला है आपका चमबा डिस्टिक में इसका correct answer है C option Next question है सुलह Water source is located in which district of हिमाचल सुलह जो पानी का स्थित है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है A option चमबा B option कांगडा C option कुलू D option हमिरपुर तो सुलह पानी का स्थित मिलेगा आपको कांगडा जिले में B is the correct answer Next question है भागसुनात waterfall भागसुनात जरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है A option चमबा B option कांगडा C option कुलू D option हमिरपुर भागसुनात मिलेगा आपको भागसुनात में और ये मिलेगा आपको मैकलोड गंज के पास और मैकलोड गंज है आपका धर्मशाला डिस्टिक कांगडा में तो इसका correct answer आएगा B option डिस्टिक कांगडा Next question है Lunani जो जर्ना है वो हिमाचल परदेश के किस जिले में स्थित है Lunani A option चंबा में B option कांगडा में C option कुलू में D option हमिरपुर में तो Lunani जो जर्ना है वो आपको मिलेगा कांगडा जिले में B इस्ता correct answer Next question है Chadwick waterfall Chadwick जर्ना हिमाचल परदेश के किस ठान पर स्थित है A option डलहौजी B option समर हिल C option मनाली D option हमिरपुर तो Chadwick जर्ना जो मिलेगा वो आपको मिलेगा Summer Hills शिमला में B is the correct answer Next question है Dan Kund water spring Dan Kund पानी का स्त्रोथ हिमाचल परदेश के किस ठान पर स्थित है A option डलहौजी B option समर हिल C option मनाली D option हमिरपुर तो Dan Kund पानी का स्त्रोथ मिलेगा आपको डलहौजी चमबा डिस्टिक में A is the correct answer Next question है कोपरा water spring is located in which district of हिमाचल कोपरा पानी का स्त्रोथ हिमाचल परदेश के किस ठान पर स्थित है A option चमबा B option शिमला C option कुलू D option कांगडा तो कोपरा water spring मिलेगा आपको कांगडा जिले में Basically है यह आपके नदाउन के पास पर यह आता है आपके कांगडा जिले में D is the correct answer Last question है हमारे पास कोपरा और ज्वाला मुखी water springs were discovered in which year कोपरा और ज्वाला मुखी जो पानी के स्त्रोथ है उनको किस वर्ष खोजा गया A option 1854 B option 1857 C option 1860 D option 1862 तो कोपरा और ज्वाला मुखी पानी के स्त्रोथों को खोजा गया था 1854 में A is the correct answer तो इस तरह से lecture number 5 में हमने discuss किया हिमाचल परदेश के पुर्मुक जरने और गरम पानी के चश्मों के बारे में यह HPGK सीरिस का very important lecture है जो आपके upcoming exam के लिए काफी helpful रहेगा वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो वीडियो लेक्चर को लाइक करे अपने valuable कमेंट करे वीडियो लेक्चर को शेर करे आपके अपने चैनल The Concept A Path for Success को सबस्क्राइब करे और जाद से जादा शेर करे Thank you जै हिंद, जै हिमाचल, जै भारत